हेलो गाइज विल्कम बेग तो मैं चैनल डिवान यूटूबर दोस्तों आज जो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि इलेक्ट्रिक शॉप खोलने के लिए मिनीमम जो है बजट कितना होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे हमारे वीवर सब्सक्राइबर जो है हमें कई बार कमे करने वाला हूँ आप सभी उससे चर्चा करने वाला हूँ वीडियो काफी जो है नौलेश्पूल होने वाली है उन लोगों के लिए जो अभी इलेक्ट्रिक शॉप खोलने की प्लानिंग कर रहे हैं जो खोल चुके हैं उनके लिए भी कुछ न कुछ वीडियो के अंदर जा प्लाश्ट तक जरूर देखें बहुत छोटी थी वीडियो होने वाली बहुत लंबा वीडियो नहीं जाने वाला हूँ तो वीडियो सुरूर करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नहें तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल न भूलें और वीडियो अभी न लाइक करें जहां पतंदा वीडियो लाइक करने की लाइक है वहाँ लाइक जरूर करते हूं तो अब मैं पॉइंट करता हूं दोस्तों जब हम दुकान खुलने की प्लानिंग करते हैं तो उस समय करला किस तरह से जो कोई 50,000 मतलब सबके पास अलग-अलग एमाउंट होता है लेकिन अब वोड मतलब सोच में पड़े होते हैं कि क्या इस एमाउंट में स्वाप खुल पाएगा नहीं खुल पाएगा और अगर हमें एक बढ़िया इलेक्रिक स्वाप मतलब खुलनी है तो के लिए minimum balance मतलब minimum budget हमारे पास कितना होना चाहिए तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आप स्वाप जो है किसी भी अमाउंट से खोल तकते हैं ठीक है लेकिन स्वाप खुलने लिए जैसे एक minimum balance बजट जो होता है कि मतलब जिसमें हमारी आपके पास जो है हो जाए इस तरह की जो है स्वाप खुलने के लिए कम से कम जो है आपके पास जो है तीन से चार लाग का budget होना चाहिए क्योंकि जब तीन से चार लाग का budget होगा तो उसमें हम लगवववववववववववववववववववववववववववववव तो हम जो है मतलब कुछ तार कुछ बल्ब कुछ टूपिन पलक कुछ स्विश साकेट ठीक है मतलब जो लूज तार होता है जो टेंपरेरी तार होता है लूज तार हो गए रहे सब रनिंग आइटम में आता है तो इस तरह के छोड़े जोड़े थामान रखे तो हम 25 से 50,000 उप लेकिन जैसा मतलब एक हर व्यक्ति चाहता है कि मतलब हमारे वहां करहा का है कोई भी समान मांगे तो भूम के नहीं जाए हमारे वहां अवलेवल हो इस तरह की अगर स्वाफ आप खोलना चाहते हैं तो कम से कम 3-4 लाग का मिनीमम बजट तो आप बनाही लीजिए किसी भी त उसके बाद से आप सौफ को लिए वजह है कि 3-4 लाख में आपका मान के चलिए कि जो है पचीस-पचाहसार रुपया तो सिल्फ काउंटर रेक में चला जाता है उसके बाद अगर रूम आपका अपना नहीं है अगर रिंट पे लेते हैं तो मान के चलिए कि हर मार्केट का मतलब मकान माली के पास वह advance में आपका उतना पैसा पड़ा रहेगा जब तक आप उसके रूम में है तब तक उसके पास पैसा पड़ा रहेगा जब आप उसका रूम खाली करेंगे तो पैसा वह आपको वापस देगा और बागी महीने का रेंट आप हर महीने जो है देते रहेंगे जिस भी date को fix कर द तो मार्केटिंग में कम तिकम अगर 4 लाग का बजट बना है तुमान के चलिए कि अगर 50,000 रुपया बाखी चीजों में खर्च हो गया रहे काउंटर इन चीजों में तो आप 3.500,000 रुपया में मार्केट कर लेंगे तो 3.500,000 में मार्केटिंग जब करेंगे तो 3.500,000 में मार्केटिंग में मुझे उम्मीद जहां तक है कि अगर थोड़ा थोड़ा सा समान लेंगे तो हर तरह का रिंज पूरा कर लेंगे क्योंकि उपक कैसे मार्केट न्यूलिस यजड़ और मिकसर हैता पूलिस करेंगे तो ले लेंगे तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा फैन भी आपका हो जाएगा बाकी तार हो जाएंगे बाकी स्वीश साके टूपिन प्लाट फोल्डर इस तरह से हर आइटम जो है आपके फ़ाप पे एक मिनिमम एमाउंट में मतलब हो जाएगा इस बजट में दोस्तों इस तरह से हर आइटम आपके पास हो जाएगा जिसे लुह का बोड़ हो गया लुह का जो कंतिल बोड़ आता है और फैन बाक्स इस तरह के जितने भी आइटम है यह सारे जो है रनिंग आइटम में आते हैं तो यह सब आइटम थोड़े थोड़े आपके पास इतने अमाउंड में लगभख सब कुछ हो जाएगा मतलब देखने में आपकी दुकान लगेगी कि हाँ आपके दुकान है कुछ ठीक ठाक है तो इसी वज़ा से बाकी तो आप समझ गये होंगे जब आप मार्केट में जाएगे वह सही आपको समझ में आजाएगा कि इस इमाउंड में जो है बस यह है कि जादा जादा यह ने कि जादा जादा लेले हैं हर चीज जो थोड़ा थोड़ा लीजिए कि मतलब यह नहों कि यह समान आपके पार नहों भले एक एक ही डबा लेजिए लेकिन उसे कम से कम आप अपने दुकान पर रखिए ठीक है तो तो 3-4 लाग का जो है आप मिनिमम बजट बना लेजिए अगर तो उम्मीद करता हूं कि आज जो मैं आपको बताया हूं मेरी बाते आपको समझ में होंगी मेरी बाते अगर समझ में आ गई हूं तो वीडियो को लाइक जो रुकर दीजिएगा और अभी तक अगर चैनल को सब्क्राइब नहीं किये हैं तो इलेक्ट्रिक साथ के बिजनस पर दीजिए कि नेक्ट्र वीडियो असानी से जो है मैं आप लोग लिए बना सकूं और आपको नहीं नहीं जो है जनकारियां देता रहों इसी तरह से तो फिर मिलेंगे जो है लेकिन उससे पर लेक्षी जाओर करना चाहते हैं तमाम कमेंट आप लोगों को ऐसे आजाते है कि जो मतलब उस पर वीडियो नहीं बना सकता उस पर परसनली लोग डिसकस करना चाहते हैं तो अब कमेंट में बहुत ज्यादा मैं रिपलाई भी नहीं दे सकता तो इसी वज़ए से मैं आपको कहना चाहूंगा कि डिस्क्रिप्शन में जो है इन इस्टाग्राम का लिंक है वहां से आप मुझे फालो करके वहां से आप मुझे मैसेज करें मैं उस पर रिपलाई देता हूं उस पर बिल्कुल मैं सभी से बात करता हूं जितने भी लोग मुझे मैसेज किये हैं हर व्यक्ति जो है जानता है कि मैं उस पर रिपलाई देता हूं बहुत सारे लोगों से ज़ूरी होता है तो में वहाँ पर अपना नंबर में शेयर कर दे ता ने अर उस चूपी पर जो है जो भी जानकारी मुझे जहां तक मुझे पता होता है मैं उन लोगों को अपने मत्रयद देता हूं जानकारी दे देता हूं तो अब जो है फिर मिलेंगे जो है नेक्ट वीडियो में नेक्ट टॉपिक के ताब तब तक के लिए चाहिए